हेलो एवरिवान, वेलकम बैक तो माई चैनल, आज हम बनाएंगे एक बहुत ही आसान और सिंपल सी रेसिपी जो सभी बच्चों को बहुत ज़ी चादा पसंद आती है और एक बार आपने इस रेसिपी को बच्चों के लिए बना दिया तो बार बार उसी को बनवाएंगे, इस के साथ ही हमने कुछ बारी कटी हुई प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और नीबु की जरूरत पड़ेगी, इन सभी चीजों को हम ये कुरकुरे का जो हमने पैकेट खोला है, इन कुरकुरे के अंदर हम इस प्याज को, टमाटर को और हरी मिर्च को, इन सभी चीजों को इनके अंदर डाल करके मिक्स करेंगे मिर्चे अगर आपके बच्चे ज़्यादा खाते हैं तो उसके हिसाब से आप मिर्चे तिखी रख सकते हैं वैसे कुरकुरे में अपना खुद का मसाला काफी थेज होता है तो इसलिए हमें एक्स्ट्रा किसी भी मसाले की इसमें कोई जरूरत नहीं पड़ती है केवल तीन ही चीजों से ये बहुत ही टेस्टी रेस्पी बन जाती है इन चीजों को डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे आधा निम्बू का रस आधे निम्बू के रस को हम इसमें निचोड देंगे और अच्छे से सभी चीजों को मिक्स कर देंगे तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेर अवशे कर दीजिए और चैनल पर नई आये हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेजिए तो ये लीजिए हमारी कुरकुरे की टेस्टी सी चार्ट बन करके तयार है आप इसे कभी भी कहीं भी अपने बच्चों को बना करके खिला सकते हैं बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी ये चार्ट बहुत ही अच्छी लगती है तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक शेर अवश्य करें तो मिलते हैं इसी तरह की अगले किसी वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत